हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 17 मार्च और आज के इस वीडियो में हम 17 मार्च से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। कल 16 मार्च थी, जहां हम लोगों ने पढ़ा था कि 2008 के संकट के बाद दिवालिया होने वाला अमेरिका का सबसे बड़ा बैंक बना है सिलिकॉन वैली बैंक, जो कि कैलिफोर्निया के सिलिकॉन वैली वाले एरिया में स्थित है। माधव राष्ट्रीय उद्यान, जहां टाइगर शिफ्ट किए जा रहे हैं, मध्य प्रदेश में स्थित है। तीसरा बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास ला पेरोज हिंद महासागर में शुरू हुआ है। अभी हाल ही में समुद्र के नीचे कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर किया जाएगा और ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराने वाला पहला देश बनने जा रहा है डेनमार्क। भारत में पहली बुलेट ट्रेन 2026 तक चलेगी जापान के सहयोग से। स्विस फर्म आईक्यू आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है दुनिया का आठवां सबसे अधिक प्रदूषित देश बना है। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। भारत ने अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया को हरा करके बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी अपने नाम की है। इलीगल माइग्रेशन बिल ब्रिटेन में लाया गया और हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के एमडी सीईओ रोहित जावा बने हैं। ठीक है, आप लोग मुझे Telegram पर जरूर फॉलो कर लें। Telegram पर जो मेरा ऑफिशियल चैनल है ये है kalyanimam ऑफिशियल, जहां मैं आप लोगों को डेली की क्विज और पीडीएफ शेयर कर देती हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा पहला सवाल। जो एससीओ है, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसके पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो ये भी हाल ही में वाराणसी, जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का निर्वाचन क्षेत्र है, यहाँ जो पहली लाइन है ना, इसे आप इंपॉर्टेंट मार्क करिए। मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ कि एससीओ की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी के रूप में वाराणसी को अभी छह महीने पहले ही नॉमिनेट किया गया था। इसी के लिए जो पर्यटन मंत्रियों की बैठक रही यहीं आयोजित की गई है। एससीओ शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन वैसे उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन जब इसमें उज्बेकिस्तान शामिल हुआ ना 2001 में, तब इसे एससीओ के नाम से जाना जाने लगा। बीजिंग चाइना में हेडक्वार्टर है। व्लादिमीर नोरो इसके सेक्रेटरी जनरल और झांग मिंग महासचिव हो जाएंगे। ठीक है, वाराणसी यहीं पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का निर्वाचन क्षेत्र तो है ही, यहाँ पर काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन किया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के ही द्वारा। इसके अलावा बनारस से लेकर के डिब्रूगढ़ के बीच में पहली मतलब 4000 किलोमीटर लंबी क्रूज सर्विस की शुरुआत यहीं से की गई है। उस क्रूज का नाम भी आप लोग याद रखेंगे, इसका नाम हो जाएगा गंगा विलास। ठीक है, गंगा नदी के किनारे बसा सबसे स्वच्छ शहर ये भी वाराणसी है। दिल्ली ये बसा हुआ है यमुना नदी के किनारे। यहाँ दिल्ली में क्या आयोजित हुआ है? तो सातवीं नीति आयोग की सातवीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक है ना जो, ये यहीं आयोजित हुई है। उदयपुर में जी ट्वेंटी की जो शेरपा मीटिंग रही, जो कि लीड की गई थी अमिताभ कांत कांत जी के द्वारा, तो ये यहीं आयोजित की गई थी। बैंगलोर कर्नाटक की कैपिटल है। यहाँ खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का दूसरा चरण आयोजित किया गया था, जिसमें कि जैन यूनिवर्सिटी बैंगलोर टॉप पर रही थी। अगला प्रश्न है, रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो रेशम उत्पादक उत्पादन क्षेत्र से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं इन्हें अब इंश्योरेंस प्रोवाइड कराया जाएगा और इनके लिए बीमा योजना यानी कि इंश्योरेंस पॉलिसी लाने वाला जो पहला राज्य बन गया है उत्तराखंड। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी है। वैली ऑफ फ्लावर कहाँ है, यानी कि फूलों की घाटी, तो ये उत्तराखंड में ही हो जाएगी। इसके अलावा इस बार जो गणतंत्र दिवस रहा इसमें सर्वश्रेष्ठ झांकी उत्तराखंड की रही। रिसेंटली यहाँ पहला मदर मिल्क बैंक ओपन हुआ है और हाई कोर्ट यहाँ का जो था नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट कर दिया गया है। ठीक है, यहीं आप जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क पढ़ते हैं जहाँ सबसे पहली बार प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। बात की जा रही देश के पहले राज्य की। <coughs> बालिका पंचायत का गठन करने वाला पहला राज्य कौन सा है? Gujarat. Haryana new education policy को प्री प्राइमरी लेवल पर लागू करने वाला पहला राज्य है, जबकि वैसे हम बात करें प्री प्राइमरी है, वैसे यदि हम बात करें तो न्यू न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक है। हरियाणा <coughs> 2022 में दिसंबर में रिपोर्ट रिलीज की गई थी। सर्वाधिक बेरोजगारी कहाँ दर्ज की गई है? हरियाणा में। और उत्तर प्रदेश ये प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के क्रियान्वयन में टॉप पर है, ये काफी बार आप लोगों ने पढ़ लिया। ऑनलाइन गेमिंग के मामले में यानी कि सबसे ज्यादा लोग कहाँ एक्टिव हैं ऑनलाइन गेमिंग में, तो अभी जो रिसेंटली रिपोर्ट आई है इसमें उत्तर प्रदेश टॉप पर बताया गया है। आगे चलते हैं, भारत ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन और इनोवेशन पार्टनरशिप पर एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो रिसेंटली भारत ने अमेरिका के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन पर एक हस्ताक्षर कर लिए हैं। भारत के वाणिज्य उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और अमेरिका के जो वाणिज्य मंत्री है सचिव जीना, इनके बीच में दिल्ली पर ये समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। दोनों देशों के बीच में नए व्यापार और निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट के अवसरों को खोलने के लिए एक चर्चा की गई। आपको मालूम है सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक के बारे में काफी बार मैंने आप लोगों को बताया है। बेसिकली ना ऑटोमोबाइल सेक्टर में इसका इस्तेमाल ज्यादा होता है, तो इसके लिए एक तरह के एमओयू पर हस्ताक्षर कर लिया है भारत ने अमेरिका के साथ। America capital Washington DC, currency US dollar, president Joe Biden, vice president Kamala Harris. यही काफी दिन हो गए आप लोगों को ग्रेट लेक बताए हुए। ग्रेट लेक की ट्रिक है Homes, Huron, Erie sorry Ontario, Michigan, Erie और सुपीरियर। सुपीरियर सबसे फ्रेश वाटर लेक है। अभी आर्टेमिस मिशन यदि आप रिलेट करें तो नासा, नासा जो कि यहाँ की अमेरिका स्पेस एजेंसी है, इसने एक आर्टेमिशन आर्टेमिस मिशन जो कि यहाँ का मून मिशन है इस पर वर्क किया है। इसके अलावा नासा और भारत की स्पेस एजेंसी है जो इसरो, इन दोनों ने मिलकर निसार उपग्रह लॉन्च किया है, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। जापान के सहयोग से भारत में पहली बुलेट ट्रेन चलने जा रही अहमदाबाद से मुंबई के बीच में। जर्मनी के साथ भारत ने हाइड्रोजन टास्क फोर्स का गठन किया है, क्योंकि दुनिया में पहली हाइड्रोजन से संचालित ट्रेन जर्मनी ने ही लॉन्च की थी। और रिसेंटली भारत ने फ्री ट्रेड अग्रीमेंट कर लिया है, किसके साथ किया है? तो ये किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ। आगे चलते हैं। हाल ही में किस देश के केमरा डेक द्वीप में आए सात दशमलव की तीव्रता वाला जो भूकंप था ये दर्ज किया गया है? तो ये दर्ज किया गया है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड का ये केरमाडेक द्वीप है, है ना। सात दशमलव एक इसकी भूकंप की तीव्रता मा, मापी गई है। अमेरिकी भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार भूकंप का अनुमान 10 किलोमीटर की गहराई में था और मतलब सुनामी की यहाँ पर चेतावनी जारी की गई है। इसका केंद्र 10 किलोमीटर समुद्र के अंदर गहराई पर बताया जा रहा है। न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड की कैपिटल वेलिंगटन, करेंसी डॉलर और रिसेंटली यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जो बनाए गए हैं जॉन हिपकिंस बनाए गए हैं। न्यूजीलैंड में ही ना आईसीसी वुमन वर्ल्ड कप का आयोजन किया गया था, वर्ल्ड कप 2022 वाला। इसमें विजेता कौन था? विजेता तो ऑस्ट्रेलिया था, लेकिन आयोजन किया गया था न्यूजीलैंड में। और इसके लिए जो सॉन्ग था ये था गर्ल्स गैंग का। सैटेलाइट मतलब कि लकड़ी से बना पहला सैटेलाइट ये न्यूजीलैंड ने ही लॉन्च किया था। रिसेंटली ये गेब्रियल गेब्रियल चक्रवात के कारण इसे इमरजेंसी लगानी पड़ गई है। न्यूजीलैंड का ऊपरी हिस्सा और दक्षिणी हिस्सा दोनों के बीच में मैंने आप लोगों को कुक जल संधि, कुक स्ट्रेट का नाम याद कराया था। तुर्की में भी अभी हाल ही में भूकंप ने काफी ज्यादा प्रभावित किया था तुर्की और सीरिया को। इसके लिए भारत ने हेल्प भेजने के लिए एक ऑपरेशन चलाया था। इस ऑपरेशन का नाम है दोस्त। मलावी, इसका भी क्वेश्चन मैंने रखा है, जहां अभी हाल ही में कुछ समस्या देखने को मिली। क्या समस्या है मालावी मोजाम्बिक में, आगे बताती हूँ। और फिर ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड वाला इलाका देखे ना आप, ग्रेट बैरियर रीफ के कारण, कोरल रीफ के कारण ये चर्चे में रहता है। अगला प्रश्न है, नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है चैटबॉट जीपीटी फोर, ये किसने लॉन्च किया है? रिसेंटली ओपन एआई के द्वारा एक नया चैट जीपीटी लॉन्च किया गया है जिसे नाम दिया गया है जीपीटी फोर। इसे चैट जीपीटी के सक्सेसर के रूप में देखा जा रहा है। तो चैटबॉट फर्म ओपन एआई का ये कहना है कि ये जो चैट जीपीटी है जीपीटी फोर, ये अधिक रचनात्मक और ज़्यादा ट्रस्टेबल है। साथ ही ये पिछले मॉडल जीपीटी थ्री की तुलना में काफ़ी ज़्यादा एडवांस बनाया गया है। वैसे यदि आप रिलेट करें तो गूगल ने एक नया चैट जीपी मतलब चैटबॉट लॉन्च किया था जीपीटी के ऑप्शन, चैट जीपीटी के ऑप्शन के रूप में, गूगल बार्ड नाम था इसका। अमेजॉन ये एप्पल को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बना है। ट्विटर, ट्विटर से यदि रिलेट करोगे तो ये चवालीस बिलियन डॉलर में किसने खरीद लिया है? ट्विटर को एलन मस्क ने खरीद लिया है।
एंडी जैसी ये अमेज़न के सीईओ हो जाएंगे। और यदि रिलेट करोगे तो देखिए सबसे बड़ा डेटा सेंटर दुनिया का ना ये गूगल का ही है। सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी ये अमेज़न है। ट्विटर एक माइक्रो ब्लॉगिंग साइट आप कह सकते हैं। और ट्विटर तो भारत का ट्विटर किसे कहा जाता है? कू एप्लीकेशन को कहते हैं, के डबल ओ को। अब यदि एआई चैटबॉट की मैं बात करूं तो भारत में कृषि क्षेत्र में भी पहला चैट जीपीटी लॉन्च किया गया। इसका नाम क्या था? कृष आई। आगे चलते हैं। उस चक्रवात का नाम क्या है जिसने कि मालावी और मोजाम्बिक को प्रभावित किया है? तो वही मैं आप लोगों को बताना चाह रही थी इस प्रश्न से। देखिए मालावी से फ्रेडी चक्रवात आप याद रखेंगे, फ्रेडी चक्रवात, मालावी साउथ अमेरिकी कंट्री, इसे अफ्रीका का स्विट्जरलैंड कहते हैं, ये भी मैंने आप लोगों को बताया था। यहाँ फ्रेडी चक्रवात के कारण काफी ज्यादा प्रभाव देखने को मिला है। मालावी मोजाम्बिक आसपास आप देख सकते हैं अफ्रीका के मैप में, ये मतलब अफ्रीका का मैप है, यही कुछ ये मालावी और मालावी के पास यहाँ मोजाम्बिक, यहीं पास मोजाम्बिक जलधारा आप लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ से मात्र चक्रवात फ्रेडी आप याद रखेंगे। अभी जस्ट मैंने बताया न्यूजीलैंड का चक्रवात गेब्रियल, ताउते म्यांमार ने नामकरण किया था, पिछले साल ही चर्चे में था। गोनी, इसने फिलीपींस को प्रभावित किया था। तो ये सभी आप रिलेट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, भारत सिंगापुर जो अभ्यास है बोल्ड कुरुक्षेत्र कहाँ शुरू हुआ है? तो ये राजस्थान के जोधपुर में शुरू हुआ है। एक दिन का कवच प्रशिक्षण अभ्यास है जोधपुर सैन्य स्टेशन में। अभी ये तेरह मार्च को खत्म भी हो चुका है और सिंगापुर सेना, भारतीय सेना दोनों इसमें पार्टिसिपेट करी। तो यदि मैं बात करूँ सिंगापुर की, सिंगापुर की capital Singapore city, Singapore dollar यहाँ की करेंसी हो जाएगी। सिम्बेक्स एक्सरसाइज एक और है जो कि भारत और सिंगापुर के बीच आप रिलेट कर सकते हो। और सिंगापुर में ही ना एप्पल के द्वारा पहला फ्लोटिंग रिटेल स्टोर ओपन किया गया था, हालांकि उस न्यूज़ को दो साल हो चुके हैं। उत्तराखंड में भारत उज्बेकिस्तान के बीच में दस्तलिक अभ्यास का आयोजन हुआ। हैदराबाद में पहला बायो, पहला नहीं, अभी जो रिसेंटली बायो एशिया समिट रहा ये आयोजित हुआ। मुंबई में रिसेंटली क्या संपन्न हुआ है? तो काला घोड़ा कला फेस्टिवल। आगे चलते हैं, फरवरी महीने के लिए player of the month men's category में हम देखें तो ये जीत लिया है हैरी ब्रुक ने। हैरी ब्रुक जो कि इंग्लैंड के युवा क्रिकेटर है, ये दूसरा मौका है जब इन्होंने ये अवार्ड अपने नाम किया है। भारत के रविंद्र जडेजा और फिर वेस्ट इंडीज के स्पिनर गुडाकेश मोती को पीछे छोड़ते हुए। पिछले महीने का किसने जीता था? शुभमन गिल ने। शुभमन गिल ये वनडे क्रिकेट में सबसे तेज डबल सेंचुरी लगाने वाले सबसे युवा खिलाड़ी बन गए। सैम करन इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी 18.5 में खरीदा है पंजाब किंग्स ने। विराट कोहली भाई छाए हुए हैं, पूरी कृपा दिख रही नीम करोली बाबा की। तो इंस्टाग्राम पर एशिया में सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले व्यक्ति हैं, पूरे वर्ल्ड में क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। लास्ट का प्रश्न मैंने रिवीजन के लिए रखा है।
दुनिया का सबसे लंबा railway platform prime minister Narendra Modi ने उद्घाटन किया कर्नाटक में। 1507 मीटर लंबा ये रेलवे प्लेटफॉर्म है। 20 करोड़ रुपए करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया प्लेटफॉर्म नंबर 8। और ये श्रीधर स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर्नाटक का है, यहाँ बनकर के तैयार हुआ। अभी तक कौन सा था? उत्तर प्रदेश का गोरखपुर। कर्नाटक के प्रमुख इम्पोर्टेंट जो नेशनल पार्क है अंसी कुद्रेमुख नागरहोल बन्नरघट्टा, इसका नाम आप याद रखेंगे। भारत का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ये यही बनने जा रही, मतलब कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन भी कर दिया है, ठीक है। और कर्नाटक का इकतीसवां जिला विजयनगर से अलग, मतलब विजयनगर बना था बेल्लारी से अलग होकर के। बैंगलोर में ही इसरो का हेडक्वार्टर है और ये जो बैंगलोर है भारत का पहला AC integrated AC railway terminal है। केरल सबसे लंबा फ्लाईओवर केरल में बना। महाराष्ट्र में अंडर वाटर टनल बनने जा रही है। और एशिया का सबसे बड़ा आप कह सकते हैं एयरपोर्ट जो कि नोएडा में जेवर एयरपोर्ट के नाम से आप पढ़ेंगे, उत्तर प्रदेश में बनने जा रहा है। कल मैंने आप लोगों से पूछा था वन नेशन वन चालान लागू करने वाला पहला राज्य बना है गुजरात। आज का सवाल है बत्तीसवां व्यास सम्मान के लिए किसे चुना गया? आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो भी फीडबैक है जरूर शेयर करें। Thank you so much.